kya usne patra nahi likha, इस सेंटेंस की english जानेंगे आज की इस वीडियो में। तो चलिए इस सेंटेंस को english में translate करते हैं। तो दोस्तों इस सेंटेंस के अंत में है लिखा, तो जब भी हिंदी सेंटेंस के अंत में क्रिया के साथ आ करके आता है, जैसे इसमें है लिखा, तो ऐसे सेंटेंस pastindefinitesentence के नियम से english में translate होते हैं। तो ये सेंटेंस है इंट्रोगेटिव और नेगेटिव दोनों। तो pastindefinite के इंट्रोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस को english में translate करने का स्ट्रक्चर है। पहले लिखेंगे डब्ल्यू एच वर्ड और इस सेंटेंस का डब्ल्यू एच वर्ड है क्या, लेकिन जब क्या स्टार्टिंग में हो तो क्या की मीनिंग नहीं लिखते हैं। पहले लिखेंगे डिड, उसके बाद हम लिखेंगे सब्जेक्ट उसने की english ही, उसके बाद नॉट लगाना है, उसके बाद हम लिखेंगे वर्ब, मेन वर्ब। इसमें लिखा तो लिखना को english में राइट कहते हैं, तो नॉट के बाद राइट लिखेंगे, उसके बाद लिखेंगे ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट है इसमें पत्र, तो लिखेंगे राइट के बाद a letter. Did he not write a letter, kya usne patra nahi likha। इस सेंटेंस की English did he not write a letter, did he not write a letter. तो दोस्तों मिलते हैं ऐसे और भी hinditoenglish translation के नेक्स्ट वीडियो में। तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसे और भी वीडियो देखने के लिए इस चैनल की playlist को चेक करें।